Hello everyone, welcome to HUNGER STUDIES। और HUNGER STUDIES के इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे military exercise के ऊपर। भारत के 2020 तक जो भी युद्ध अभ्यास हुए हैं पिछले एक साल में विभिन्न देशों के साथ, वो हम आज डिस्कस करेंगे। Military exercise दो देशों के बीच में डिफेंस कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए होती है और हर साल military exercise से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में बनता ही है। अगर आप UPSC, NDA, CDS की तैयारी कर रहे हैं और किसी भी अन्य डिफेंस की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो military exercise से रिलेटेड क्वेश्चन बनता ही बनता है। Military exercise से तीन या चार टाइप के क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि दो कंट्रियों के नाम आपको दिए जाएंगे, पूछ लिया जाएगा कि कौन सी military exercise होती है, या इससे उल्टा military exercise का नाम आपको दिया जाएगा और ये पूछ लिया जाएगा कि कौन से दो कंट्रियों के बीच में यह military exercise होती है, या कभी-कभी उसकी लोकेशन के बारे में भी पूछ लेते हैं, या कभी एक्सरसाइज आपको दी होती है और पूछ लेते हैं किसके साथ ये एक्सरसाइज हुई है, आर्मी के साथ हुई है, एयरफोर्स के साथ हुई है या नेवी के साथ हुई है। बहुत से लोग हम नाम से याद रखते हैं, इतना हम नहीं ज़्यादा याद रखते कि किसके साथ ये हुई है। तो करते हैं आज की वीडियो हम शुरू। सबसे पहले हम बात करें इंडिया एंड यूएस। तो सबसे पहले एक्सरसाइज है युद्ध अभ्यास। युद्ध अभ्यास भारत और यूएसए के बीच में एक military exercise है जो 2019 में वाशिंगटन डीसी में हुई थी सितंबर में, और ये फिफ्टींथ एडिशन था। और सेकंड एक्सरसाइज है हमारी वज्र प्रहार, जो टेंथ एडिशन था दो, 2019 में हुआ, और ये भी ज्वाइंट बेस लेविस मैकहोर्ड में हुआ था। उसके बाद हम बात करें टाइगर ट्रियम्फ, यह न्यू एक्सरसाइज थी जो 2019 में ही स्टार्ट हुई थी और यह ट्राई सर्विस military exercise है। और इससे पहले Bharat tri service military exercise Russia के साथ कर चुका है और भारत और यूएसए के बीच में यह first tri service military exercise है। और ये हुई थी विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में हुई थी नवंबर 13 से लेके 21 2019 और दो फेज में कंडक्ट हुई थी। उसके बाद एक और एक्सरसाइज है कोप इंडिया, ये भी इंडिया और यूएस के बीच में एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, याद रखना air force कोप इंडिया, इंडिया और यूएसए के बीच में जो हुई थी Kalaikunda air force station दिसंबर 3 टू 14 तक हुई थी 2019 में। और अदर एक्सरसाइज है मालाबार, जो नेवल एक्सरसाइज है 2019 में यह जापान में हुई थी। यह तीन देशों के बीच में होती है शायद। उसके बाद हम बात करेंगे इंडिया और रसिया के बीच में इंदिरा 2019, भारत और रसिया के बीच में इंदिरा 2019 एक ट्राई सर्विस एक्सरसाइज है और यह बबीना उत्तर प्रदेश में हुई थी 11 दिसंबर को 2019 को। और इंदिरा 2019 जो इसका सेकंड एडिशन था और यह कंडक्ट हुई थी तीन स्थानों में, पुणे, बबीना एंड गोवा। और उसके बाद दूसरी एक्सरसाइज भारत और रसिया के बीच में है अविंद्रा 18 और इसका सेकंड एडिशन था दो, दो हज़ार अठारह में हुआ था अविंद्रा 18 और यह एयरफोर्स लेवल की एक्सरसाइज है जो रसिया में हुई थी। उसके बाद हम बात करें भारत और जापान के बीच में सिन्यू मैत्री एक्सरसाइज है भारत और जापान के बीच में जो 2019 में अक्टूबर के महीने में air force station Arjan Singh Panagarh town West Bengal में हुई थी। और सेकंड एक्सरसाइज है सहयोग कैजन, जो भारत और जापान के बीच में सहयोग कैजन एक्सरसाइज हुई थी। यह coastal guard of the countries at Chennai port on January 16 2020। ये कोस्टल गार्ड, कोस्ट गार्ड की ये मतलब एक्सरसाइज थी जो सहयोग कैजन है। और उसके बाद थर्ड एक्सरसाइज है इंडिया और जापान की धर्मा गार्डियन, ये ज्वाइंट military exercise है भारत और जापान के बीच में। द ये हुई और the counter insurgency and jungle warfare school Vairengte Mizoram 2019 अक्टूबर में हुई थी ये भारत और जापान के बीच में। उसके बाद हम बात करें इंडिया सिंगापुर सिम्बैक्स, सिम्बैक्स 2019, अ, मई में 2019 में हुई थी साउथ चाइना सी में भारत और सिंगापुर के बीच में, जो एक नेवी एक्सरसाइज है। और bold Kurukshetra joint military exercise between India and Singapore took place at Babina military station in Jhansi district of Uttar Pradesh. और ये ट्वेल्थ एडिशन है ज्वाइंट मिलिट्री ट्रेनिंग का बोल्ड कुरुक्षेत्रा का। और उसके बाद हम बात करें joint military training, the Republic of Singapore air force and the Indian air force are conducted the tenth joint military training from October 31 to October 12 at the Kalaikunda air force station West Bengal. और यह एक एयरफोर्स एक्सरसाइज है ज्वाइंट मिलिट्री ट्रेनिंग जो भारत और सिंगापुर के बीच में होती है। उसके बाद हम बात करें इंडिया एंड यूके, सबसे पहले एक्सरसाइज है अजय वॉरियर जो 2020 में हुई है, फिफ्थ एडिशन था जिसका 2020 में हुई है भारत और यूके के बीच में, Salisbury Plain of southern England में ये हुई है। और इसके बाद अगली एक्सरसाइज है इंद्रधनुष फिफ्थ, ये भी फिफ्थ एडिशन था इंद्रधनुष जो इंडिया और यूके के बीच में फरवरी 24 2020 को हुई थी। यह एयरफोर्स एक्सरसाइज है और यह हुई थी Hindon air force station at Uttar Pradesh. और थर्ड एक्सरसाइज इंडिया और यूके के बीच में कोनकन, यह एक नेवल एक्सरसाइज है और ये फोर्टीन एडिशन था जो भारत और यूके के बीच में दो, 2019 में हुई थी south coast of the UK, और इसमें आईएनएस तर्कस ने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद हम बात करें इंडिया एंड बांग्लादेश संप्रीति, एक joint military exercise Sampriti 2020 was conducted Umroi Meghalaya 3 February 2020। ये एक military exercise है और ये नाइन्थ एडिशन था भारत और बांग्लादेश के बीच में ज्वाइंट military exercise संप्रीति का। उसके बाद हम बात करें भारत और फ्रांस, सबसे पहले exercise Shakti 2019, Indo France joint exercise Shakti 2019। Exercise Shakti is a biennial exercise which is conducted alternately India and France. और जो 2019 का एडिशन था 31 अक्टूबर 2019 और से लेके 13 नवंबर 2019 तक राजस्थान इंडिया में हुई थी। और अगली एक्सरसाइज है Garuda six, Indo France air exercise है ये गरुड़ा सिक्स, और ये हुई थी Mont de Marsan airbase 118, ये शायद फ्रांस में है। और थर्ड एक्सरसाइज हुई थी वरुणा 2019, और यह वरुणा एक्सरसाइज का सेवनटीन्थ एडिशन था जो गोवा कोस्ट के पास हुई थी, 1 से लेकर 10 मई 2019 तक हुई थी और यह एक नेवल एक्सरसाइज है। उसके बाद हम बात करें India and Mongolia nomadic elephant जो एक्सरसाइज है, फोर्टीन एडिशन था ये Indo Mongolia joint military training, ये 2019 में हुई थी और ये हुई थी बकलोह टाउन इन हिमाचल प्रदेश।
उसके बाद हम बात करें इंडिया एंड इंडोनेशिया समुद्र शक्ति, यह एक नेवल एक्सरसाइज है, India Indonesia joint naval exercise, और यह हुई थी बे ऑफ बंगाल को हुई थी 6 से 7 नवंबर 2019 को, और ये सेकंड एडिशन था। नेवल एक्सरसाइज है समुद्र शक्ति। उसके बाद हम बात करें इंडिया और थाईलैंड की मैत्री, मैत्री एक्सरसाइज 2019 में हुई थी और India army and royal Thailand army के बीच में हुई थी और ये हुई थी उमरोई मेघालय में। उसके बाद एक और एक्सरसाइज है cobra gold, thirty eighth annual cobra exercise schedule to run through Feb twenty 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 two which co sponsored by royal Thailand and US army force. यह एक्सरसाइज थाईलैंड और यूएस दोनों कंडक्ट कराते, होस्ट करती हैं और इसमें 27 nation ने पार्टिसिपेट किया था और साथ में include Japan, Indonesia, Singapore, Malaysia, South Korea, इन सबने पार्टिसिपेट किया था। और चाइना और Bharat participate in civic action parts of the exercise, इसमें बहुत मतलब देश पार्टिसिपेट करते हैं। उसके बाद हम बात करें इंडिया और श्रीलंका मित्र शक्ति, तो seventh edition of India and Sri Lanka के बीच में मित्र शक्ति का 2019 में हुई थी। ये foreign training node in Pune में हुई थी 1 से लेकर 14 दिसंबर तक। सेकंड एक्सरसाइज है स्लीनेक्स 2019, तो जो भारत और श्रीलंका के बीच में ज्वाइंट नेव, नेवल एक्सरसाइज है और ये स्लीनेक्स 2019 बे ऑफ बंगाल में हुई थी और ये सेवन्थ एडिशन था bilateral maritime exercise between India and Sri Lanka. जो एक्सरसाइज सिंपल मिलिट्री लिखा है तो मिलिट्री एक्सरसाइज है, एयरफोर्स के लिए एयरफोर्स यूज होता है और नेवी के लिए नेवी या मैरीटाइम यूज होता है। उसके बाद हम बात करें India and Nepal Surya Kiran 2019 edition of joint military exercise Surya Kiran fourteen edition था जो कहाँ पे हुआ था, सालिजहैंडी रूपेंदही डिस्ट्रिक्ट ऑफ नेपाल 2019 में हुआ था। और उसके बाद है India South Korea exercise Sahyog Hayo Biolog 2018 और India coast guard and the Korean coast guard के बीच में एक्सरसाइज हुई थी और ये हुई थी 2018 में चेन्नई कोस्ट इन तमिलनाडु के पास एक्सरसाइज हुई थी। उसके बाद हम दोस्तों बात करें इंडिया एंड मालदीव्स, इनके बीच में एक्सरसाइज होती है इक्यूवेरिन, जो टेंथ एडिशन था जो 2019 में हुई थी, ये हुई थी on the military station in Pune Maharashtra में हुई थी भारत और मालदीव्स के बीच में। उसके बाद हम बात करें इंडिया एंड ओमन, इसके बीच में एक्सरसाइज होती है ईस्टर्न ब्रिज, जो फिफ्थ एडिशन था इंडियन ओमन के बीच में, ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है जो कहाँ पे कंडक्ट हुई थी, ये दोस्तों मा, Masirah air force base in Oman में हुई थी अक्टूबर 2019 में। और एक और एक्सरसाइज है नासिम अल बहार, और भारत और ओमान के बीच में हुई थी, ट्वेल्थ एडिशन था जो 2020 में हुई है। Exercise Naseem Al Bahar in Mormugao port Goa में हुई है 2020 जनवरी में, ये भी एक नेवल एक्सरसाइज है। उसके बाद हम बात करें इंडिया कजाकिस्तान काजिन 2019, ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में काजिन 2019, और ये हुई थी पिथौरागढ़ उत्तराखंड में हुई थी अक्टूबर 2019 में। और ये एक ज्वाइंट military exercise है। और अदर military exercise होती है इंडिया कजाकिस्तान की प्रबल दस्तक। उसके बाद हम बात करें इंडिया सीचेल्स, इनके बीच में एक्सरसाइज होती है लेमिटी, लेमाइट, कुछ भी बोल सकते हैं आप, मेरे को तो अभी लेमाइट बोल रहा हूँ इसको। और ये एट्थ ज्वाइंट military exercise हुई है इन दोनों देशों के बीच में। और ये कहाँ पे हुई है? ये हुई है माहे आइलैंड सेशेल्स। सेशेल्स जो कंट्री है ये मतलब साउथ अफ्रीका के ईस्ट में पड़ती है, इंडियन ओशियन के, इंडियन ओशियन के ऊपर। तो आप देख सकते हैं साउथ अफ्रीका जो साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो मतलब मैप में देख सकते हैं, साउथ अफ्रीका के ही ईस्ट में जाके इंडियन ओशियन में एक छोटा सा मतलब देश है। और उसके बाद हम बात करें इंडिया किर्गिस्तान, इनके बीच में एक्सरसाइज होती है खंजर, फिफ्थ एडिशन हुआ था 2018 में। और इंडिया मलेशिया के बीच में एक्सरसाइज होती है हरिमाऊ शक्ति। और इंडिया उज्बेकिस्तान में दस्तक 2019 जो फर्स्ट टाइम 2019 में ही हुई थी। उसके बाद बात करें इंडिया चाइना, इंडिया और चाइना के बीच में एक्सरसाइज होती है hand in hand. Eighth edition हुआ था इस एक्सरसाइज का 2019 में दिसंबर मंथ में, उमरोई कैंटोनमेंट मेघालय में हुआ था चाइना के बीच में, चाइना और भारत के बीच में। दोस्तों आज की वीडियो हमारी यहाँ समाप्त हुई, तो आज हम आपसे इजाज़त लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना जरूर भूलें ना। हम आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाएंगे। अब मिलेंगे अगले वीडियो में आपके साथ, तब तक जय हिंद।